हेलो एवरिवन और मेरी तरफ से सबको हैपी न्यू येर और न्यू येर के खुशी में मैं आपके साथ एक रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ लेमन पेपर चेकन की रेसिपी जिसके लिए यहाँ पर मैंने लिया लेमन जूस फ्रेशली कुटा हुआ पेपर कॉर्ण जिंजर पर मैं दो किलो के हिसाब से सबकुछ ली हूँ तो इतना का मैं क्या करूं बता के मैं 500 क्राम के हिसाब से मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी कितना क्या चाहिए तो उस हिसाब से आप लोग अगर आपको ज्यादा बनाना है तो ज्यादा ले लेना कम बनाना है तो कम यहां पर देखें यहां पर मैंने डाला है सबसे पहले दही यह जिंजर काली का पेस्ट फिट मैं डालोंगी लेमन जूस फिर ब्लैक पेपर यह जो कूट के रखा है वो फिर नमक फिर डाल के इसको अच्छे तरीके से मैरिनेट करना है और यह जो मैरिनेशन है यह आपको 4-5 घंटे पहले कर देना होगा अच्छा रहता है एक घंटे पहले भी आप कर सकते हैं लेकिन हा तुरंत मैरिनेट करके तु फिर यह अच्छा नहीं बनेगा कम से कम एक घंटे पहले तो आपको मैरिनेट करना ही होगा और यह देखिए मैंने डाल दिया है लेमन जूस इसमें खूब सारा लेमन जूस पढ़ता है तभी यह थोड़ा सा हलका सा टैंगी सा फलिवर आता है इसका बहुत अच्छा बना तो यह देखिए आप मैं अपी लेमन जूस डाल दी फिर में डाल रही हूं अपी नमक और इन सभी चीजों को डालने के बाद एक बड़े बोल में मैं डालूंगी फिर इसको मैं अच्छे तरीके से मिक्स करूंगी और इसको फ्रिज में रख दूंगी छे साथ घंटे के ल तो वाइट ओयल भी डाल सकते हैं तो यहां पर सबसे पहले सरसो का तेल को मैं गरम करूंगी फिर इसमें डालूंगी थोड़ा सा बटर आप चाहें तो थोड़ा और बटर डाल सकते हैं लेकिन मैंने इतना ही यूज किया है और आप डालिए इसमें अब जो भी आपको यह तो दिखिए यहां पर मैं डाल रही हूँ ब्लैक पेपर कॉर्ण और इलाइची यह चार-पांच इलाइची डाल दिया मैंने फिर डालूंगी मैं थोड़ा सा सिनिमन स्टिक एक और तीन-चार लॉंग और इसको मैं हलका सा गरम कर लूँगी हलका सा उसके बार मैं चिकन की पीसे को फ्राइच कर लूँगी तो एक साइड में आप देख सकते हूं देख रहे हूंगी कि अभी एक मैं बैच जो है वो बन भी रहा है तो क्वांटिटी थोड़ी जादा थी तो बहुत सारे तीन- चिकन के पीसे को गरम तेल में उसके बाद इसको छोड़ देना है तीन-चार मिनिट के लिए उसके बाद जब तक नीचे एक गोल्डन सा कलर आजाएगा ध्यान रखना है जल न जाए क्योंकि बहुत जल्दी जल जाता है और हलका सा गोल्डन कलर आजाएगा तो इसको इसे तरीके से गोल्डन कलर दोनों तरफ आजाएगा फिर इसमें बागी किस जो भी सामान बचे वे हैं वह मैं डाल दूंगी तो यह देखिए इसको भी अच्छे से पलट दूंगी मैं और पलटने के बाद और थोड़ा सा फ्राइग करूंगी बहुत जादा टाइम नहीं यह चिकन बनने में और बहुत जादा महनत भी नहीं लगता है बहुत जादा कुछ काटना पीटना भी नहीं पड़ता है तो यह बहुत ईजी और बहुत ही अच्छा एक स्टार्टर है स्नैक है आप चाहें तो इसे बना सकते हैं यह देखिए यहां पर मैंने डाला है थोड यहां पर रखा हुआ था वह भी मैं डाल रही हूं अभी तो इसमें काली मिर्च और नीम्भू का जो है वह बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ रहा था इसका नाम ही है लेमन पेपर चिकन तो इस दोनों का ही फ्लेवर बहुत ज़दा आता है और इसमें तो कोई खास मसाले तो यह देखें यह बन के तयार हो चुका है तो एक बार मेरे तरफ से आप सब को फिर से हैपी निव येर